नमस्कार किसान साथियों, मैं राजुराम राठौड़, तहसील बिलाड़ा, जिला जोधपुर, rajasthan से। आज हम आपको दिखा रहे हैं rajasthan के गर्म क्षेत्र में मशरूम को उगाकर। आप देख रहे हैं हमारे घर पर वेस्ट डीकम्पोजर आधारित तैयार मशरूम। ये मशरूम हमने वेस्ट डीकम्पोजर व गेहूं की पराली से तैयार करी है। आज से दो महीने पहले हमने एक 200 लीटर प्लास्टिक बैरल में 100 लीटर वेस्ट डीकम्पोजर तैयार करके उसमें गेहूं की बड़ी जो स्ट्रॉ होती है पराली, वो 12 घंटे भिगोने के बाद इसे निथार कर जब इसमें 60 परसेंट नमी रही तब हमने इस पराली को प्लास्टिक बैग में भरते समय उसके अंदर मशरूम सीड डाले थे। आपको बता दें, ये जो मशरूम देख रहे हैं आप, इसका मदर सीड भी हमने ही तैयार किया। जब हमने पहली बार सीड तैयार किया तो हमें सफलता नहीं मिली, फिर भी हमने हिम्मत नहीं हारी और जो कमियां रही पहली बार बीज बनाने में उनको ध्यान में रखते हुए फिर हमने कांच की बोतलों में इसका सीड तैयार किया, जो समय अनुकूल होने के साथ साथ हमारा मनोबल बढ़ाता गया। जो आज ये मशरूम बैग देख रहे हैं, केवल एंड केवल वेस्ट डीकम्पोजर आधारित। इस बार हमने इसे तपती धूप व लू की लपटों से बचाते हुए कुछ बैग्स में अच्छा उत्पादन लिया है। यहाँ लगी बैग से हमने एक किलो, दो किलो और बीच में लगी बैग से तकरीबन तीन साढ़े तीन किलो का उत्पादन लिया है। हमारे इस प्रयास को देखकर गांव के एक मित्र ने भी बाजार से यानी कि रासायनिक सीड खरीदकर बाविस्टिन व अन्य रसायनों का उपयोग किया, पर ऐसी सफलता नहीं मिली उन्हें। जो भी उनके बैग से जो मशरूम निकला वो खुला रखने पर दो ही घंटे में रंग बदलना शुरू हो गया था। हमारे लिए खुशी की बात तो ये रही कि इसको तोड़ने के छः घंटे बाद में भी ये जो वेस्ट डीकम्पोजर आधारित मशरूम छः घंटे बाद भी मुरझाई नहीं। हमने दोनों तरह की मशरूम की सब्जी बनाकर टेस्ट किया। जो वेस्ट डीकम्पोजर आधारित मशरूम थी उसका टेस्ट स्वाद नेचुरली था, खाने में भी बहुत अधिक फायदा हुआ। यहाँ तक तो ठीक है, हमने जो वेस्ट डीकम्पोजर आधारित और रासायनिक के द्वारा तैयार मशरूम की सब्जी एक ही समय बनाकर दो अलग अलग बर्तनों में कटोरियों में भरकर किचन में ही रखा था। 18 घंटे के बाद पाया ये कि रसायन के द्वारा तैयार की मशरूम को जब सब्जी बनाकर 18 घंटे में ही उसके अंदर दुर्गंध पैदा हो गई, पर जो वेस्ट डीकम्पोजर आधारित थी उसका टेस्ट वो का वो ही था।
ये मशरूम की खेती उन युवा साथियों के लिए, ये वीडियो उन युवा साथियों के लिए प्रेरणादायक रहेगा जो कम खर्चे में अपना बिजनेस चालू करना चाहते हैं। ये हमने लगाई है हमारे फार्म पर समय के साथ साथ मशरूम की खेती। इसके अंदर आप देख पा रहे हैं कि कुछ वाष्प निकल रही है, इसके अंदर से स्टीम निकल रही है, यानी कि इसका जो टेम्परेचर था वो स्तर था। आप इसको क्लोजअप देखें, पास से इसके अंदर से स्टीम हल्की से निकल रही है, इसके ऊपर मक्खियां भी आने चालू हो गई है। अब यह अंतिम स्टेज में है, यानी कि इससे पहले हमने तीन स्टेज इसके पूरे कर लिए। अंतिम स्टेज की मशरूम इस तरह अब आनी चालू हुई, यानी कि अब समय अधिक गर्म आ गया है। टेम्परेचर को मेंटेन करने के बाद भी अब यह कंट्रोल थोड़ा कम हो रहा है। फिर भी हमें इन बैग से तकरीबन हमने 36 बैग लगाए हैं। इन बैग से बहुत अच्छा उत्पादन हमें मिला और अब ये उत्पादन पूर्ण होने के बाद इनके बैग से जो बचा कचरा है, यानी कि ये जो पराली, इसको हमने इस बैग को खोल दिया है, इसके अंदर से भी अच्छा उत्पादन आया था। इस प्रकार ये अंतिम उत्पादन है, इसमें दो तीन बार हमने इसको निकाल दिया था। अब इसका कंपोस्ट हम बना देंगे, क्योंकि मशरूम का स्वाद हमने ले लिया, मेहनत हमने की, इसकी हमें सफलता मिल ही गई। यहाँ बहुत सारी मशरूम आई हुई है। अंतिम स्टेज की मशरूम आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। आप इसको क्लोजअपली देखें, बहुत ही सुंदर, बिना किसी रसायन के द्वारा वेस्ट डीकम्पोजर आधारित तैयार की गई। इसका सीड भी हमने वेस्ट डीकम्पोजर आधारित तैयार किया था। हम धन्यवाद करना चाहेंगे कृष्ण चंद्रा जी का, जिन्होंने एक ऐसा बेहतर रतन किसानों के लिए दिया कि इसके साथ आप कुछ भी बनाओ, कुछ भी तैयार करो, सब कुछ संभव है। यहाँ हमने कई बैग तैयार किए हैं, जैसे आप ये देखें, इस तरह हमने लटका कर इन बैग को तैयार किया था। अब इसके अंदर आप क्लोजअप देखें, मैं आपको और क्लोजअप ले लेता हूँ। ये पूर्ण रूप से वेस्ट डीकम्पोजर आधारित मशरूम, इसकी सब्जी बहुत ही लाजवाब है। अब किसान साथियों बता दूं, ये जो ऑर्गेनिक वेस्ट डीकम्पोजर आधारित जो मशरूम, जिनको भी पता चला कि हमने मशरूम लगाई है, तो उन्होंने एडवांस प्रति किलो के हिसाब से चार सौ रुपये देकर पहले बुकिंग करवाई, फिर वो लेके गए। अब भी कई किसानों के, कई बर्थडे पार्टियों के, कई शादी पार्टियों के ऑर्डर आए हुए हैं, लेकिन अब हम लग गए हैं दूसरी फसलों की बिजाई में, तो इसमें हम समय नहीं दे पा रहे हैं। अगर यही हम अच्छा बढ़िया सा सेटअप बना लेते तो प्रति किलो 400 के हिसाब से, क्योंकि हमारे यहाँ अब जो समय चल रहा है शादी का, पार्टियों का या बर्थडे पार्टियों का, तो इसमें इस मशरूम का बहुत ही अच्छा रोल रहा है। जो भी किसान भाई, जो भी आसपास के मित्र यहाँ से जो मशरूम लेके गए, जिन्होंने भी वेस्ट डीकम्पोजर आधारित मशरूम का स्वाद लिया, याद करता ही रह गया। इस तरह एकदम सुंदर देखिए, जैसे कि कोई महल बना हो जालीनुमा। कृष्ण चंद्रा जी का आभार प्रकट करेंगे हम दिल से कि इन्होंने हमें एक ऐसा उत्पाद दिया जिससे वो युवा साथी भी इसकी ओर आना चालू हो गया जिनके पास कुछ भी नहीं है। अब ये बैग काले होने चालू हो गए। अब इनको हम निकाल कर इस कचरे को कंपोस्ट में डालकर इसका कंपोस्ट बना देंगे। अगली हम जो लगाएंगे मशरूम की स्टैंड, वो ओस्टर, बटन, मिल्की तीनों लगाएंगे। किसान साथियों, आप भी कुछ नया कीजिए। ये कम खर्चे की खेती, इसमें केवल स्ट्रॉ इकट्ठा करना है, प्लास्टिक के बैग लाने हैं और सीड अगर आपको प्राप्त नहीं हो रहे हैं और इसको कैसे बनाना है, इसके लिए आप जान सकते हैं हमसे सीधा संपर्क करके। धन्यवाद।